Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to Logic Pathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे 18 जुलाई 2023 के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आप लोगों को हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। टेलीग्राम पर आप लॉजिक पाठशाला 16 को डायरेक्टली भी सर्च करके ज्वाइन कर सकती हैं। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। If you can dream it, you can do it, never give up. अगर आपने देखिए कोई सपना आप देख सकते हैं, आप उसे कर भी सकते हैं, इसलिए कभी भी गिव अप ना करें, आगे बढ़ते रहें और अपने सपने को कंप्लीट करें। और मुश्किलों से बिल्कुल भी ना घबराएं। मुश्किलों का अगर आप सामना करेंगे तो वो ज़रूर ही आप उसको, आप उससे आगे बढ़ सकती हैं। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट डे से। तो आज 18 जुलाई है, आज के दिन वेरी इंपॉर्टेंट डे होता है नेशनल मंडेला इंटरनेशनल डे। तो नेल्सन मंडेला जी के बारे में आप जानते हैं सभी कि ये प्रेसिडेंट रहे थे साउथ अफ्रीकन कंट्री के, और 1994 से लेकर 1999 तक ये यहाँ के इन्होंने पहले राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया है। और काफ़ी ज़्यादा इन्होंने जो वहाँ पे देखिए रंग भेद विरोधी कार्यकर्ता थे, एक तरीके से एंटी अपार्थाइड एक्टिविस्ट थे, और इन्हीं को ऑनर करने के लिए 18 जुलाई को Nelson Mandela international day celebrate किया जाता है। सबसे पहली बार ये दिन सेलिब्रेट किया गया था 18 जुलाई 2010 को, जब नेल्सन मंडेला जी की नाइन्टी सेकेंड या नाइन्टी सेकेंड नंबर का बर्थडे था, उस दिन पहली बार जो है ये दिन मनाया गया था। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, in which country relationships and sex education lessons have been made compulsory for 15 to 18 year olds in school? किस देश में स्कूलों में 15 से 18 वर्ष के बच्चों के लिए संबंध और यौन शिक्षा पाठ अनिवार्य कर दिया गया है? तो इसे अनिवार्य कहाँ पे किया गया है? आयरलैंड में। इसमें देखिए, जो है इसमें लेसन्स जो कौन-कौन से होंगे, हेल्थ पर होंगे, हेल्थ एंड वेलबींग पर, रिलेशनशिप पर, सेक्सुअलिटी पर, अडल्टहुड पर। तो ये सभी लेसन्स को जो है वो शामिल किया जाएगा, बच्चों को इनके बारे में बस सिखाया जाएगा ताकि एक तरीके से आगे जाके वो गलत चीज़ें ना सीख पाएँ। आयरलैंड की बात करें, कैपिटल है डबलिन, करेंसी है आयरलैंड की यूरो, और यहाँ के प्रेसिडेंट है Michael D Higgins. Next question, India has signed an MOU with which country for the construction of 3 additional submarine under the P75 program? Bharat ने P75 कार्यक्रम के तहत 3 अतिरिक्त पनडुब्बियों के निर्माण के लिए किस देश के साथ में एक एमओयू पर साइन किए हैं? तो ये एमओयू साइन किया है इंडिया ने फ्रांस कंट्री के साथ में। ये जो एमओयू है ये मेजागॉन डॉकयार्ड लिमिटेड और नेवल ग्रुप के बीच में साइन हुआ है ताकि ये जो सबमरीन इनके कंस्ट्रक्शन इनके लिए इस एमओयू को साइन किया गया। जो स्कॉर्पियन सबमरीन है इनमें एडवांस स्टील फीचर्स हैं और ये इक्विप्ड है लॉन्ग रेंज गाइडेड टॉर्पीडो और एंटी शिप मिसाइल। तो ये लंबी दूरी की जो टॉर्पीडो होती है और जो जहाज रोधी मिसाइल है उनसे पूरी तरह से इक्विप्ड हैं और इसी के लिए इंडिया और फ्रांस के बीच में एमओयू साइन हुआ है। Next question, the Ministry of Coal has set a target to gasify 100 million tons of coal by which year? कोयला मंत्रालय ने किस वर्ष तक देखिए 100 मिलियन टन कोयले को गैसीकृत करने का लक्ष्य रखा है? सो इसका लक्ष्य रखा गया है कब तक? 2030 तक के लिए जो है इन्होंने ये टारगेट रखा हुआ है। तो इसका क्या मतलब है देखिए, to promote coal and lignite gasification project for both public sector undertaking and the private sector. तो पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर दोनों के लिए जो कोयला और लिग्नाइट गैसिफिकेशन प्रोजेक्ट है उनको देखिए प्रमोट करना, उनको बढ़ावा देना इसका मेन पर्पस है। और इसके लिए जो टारगेट रखा गया है कब तक का रखा है ये कि 100 मिलियन टन कोल गैसिफिका को गैसिफिकेशन किया जाएगा कब तक? 2030 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the fourth energy transition working group meeting under India G twenty presidency will be held in which state? Bharat की अध्यक्षता के तहत, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत जो चौथी देखिए ऊर्जा परिवर्तन कार्य समूह की बैठक हुई है, ये किस राज्य में आयोजित की जाएगी? तो ये बैठक जो है वो 19 टू 20 जुलाई दो दिन ये बैठक रहेगी और इसका आयोजन किया जाएगा गोवा में। इसकी चेयरमैनशिप किसके अंडर में रहेगी? आर के सिंह, जो कि न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी के मिनिस्टर हैं, उनके अंडर में। तो ध्यान रखेंगे ये कौन सा एडिशन है इस मीटिंग का? चौथा एडिशन। बाकी एडिशन की बात करें तो सबसे पहली जो ये मीटिंग हुई थी एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप की, ये हुई थी बेंगलुरु में। Second energy transition working group की मीटिंग हुई थी गांधीनगर गुजरात में। इसके अलावा तीसरी एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप की मीटिंग हुई थी मुंबई में। और अब चौथी कहाँ पे हुई है? गोवा में। कुछ और जी ट्वेंटी से रिलेटेड न्यूज़ की बात करते हैं तो देखिए G twenty conference on crime and crime and security, तो ये कहाँ हुआ? गुरुग्राम में। थर्ड ट्रेड और इन्वेस्टमेंट वर्किंग ग्रुप की मीटिंग हुई केवड़िया गुजरात में। Third G twenty culture group की मीटिंग हुई हम्पी कर्नाटका में। अर्बन ट्वेंटी म्यूरल समिट हुआ अहमदाबाद और गांधीनगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the ministry of AYUSH has established AYUSH services for health care and AYUSH research facilities in which state?
तो आयुष मंत्रालय ने किस राज्य में स्वास्थ्य देखभाल और आयुष अनुसंधान सुविधाओं के लिए जो आयुष सर्विसेज हैं उनको स्टेबलाइज किया है? तो इन फैसिलिटीज़ को जो है कहाँ पे स्टेबलाइज किया गया है, किस स्टेट में? आंसर होगा फ्रेंड्स गोवा में। ये जो फैसिलिटी है इनको गोवा के चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जो हैं उन्होंने इनॉग्रेट किया। अब इस फैसिलिटी का उद्देश्य क्या है देखिए, तो इसका उद्देश्य है जो वहाँ की लोकल कम्युनिटी है उनको हाई क्वालिटी में और अफोर्डेबल जो आयुष हेल्थ केयर सर्विस है वो प्रोवाइड करना, और साथ ही में जो ट्रेडिशनल मेडिसिन है यानी पारंपरिक चिकित्सा है उनमें रिसर्च को बढ़ावा देना, यही इस फैसिलिटी का मेन उद्देश्य है। गोवा की बात करते हैं तो गोवा की फॉर्मेशन हुई थी थर्टी मई 1987 को। गोवा की कैपिटल है पणजी, चीफ मिनिस्टर है प्रमोद सावंत और श्री धरन पिल्लई यहाँ के गवर्नर हैं। Next question, which state has launched the Gaja Kotha campaign to address the growing problem of human elephant conflict? Bharat elephant के बीच में देखिए जो संघर्ष या जो कॉन्फ्लिक्ट की समस्या बढ़ रही है उसके समाधान के लिए किस राज्य ने गजा कोटा जो अभियान है इसे शुरू किया है? इस अभियान को शुरू किया है असम गवर्नमेंट ने। इसका उद्देश्य ये है कि जो एलिफेंट का बिहेवियर हो गया या इकोलॉजी है या जो कल्चरल इम्पोर्टेंस एलिफेंट की, उनके बारे में जो वहाँ रेजिडेंट्स रहती हैं, जो वहाँ के निवासी हैं, उनको एजुकेट करना, ताकि जो कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है या फिर लोग समझ सकें। कई बार ऐसा होता है कि हमारे सामने कोई एलिफेंट आ गया तो हम समझ नहीं पाते कि हमें करना क्या है, है ना, और हम गलत वे को चूज़ कर लेते हैं जिसके बीच, जिसके चलते समस्या हो सकती है। तो लोगों को समझाना कि आपको किस सिचुएशन में क्या चीज़ें करनी है, क्या कैसा एलिफेंट का बिहेवियर अगर होगा तो आपको क्या करना चाहिए, इन सभी के बारे में लोगों को एजुकेट किया जाएगा। असम की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो असम की कैपिटल है दिसपुर, चीफ मिनिस्टर है हिमंता विश्व शर्मा, गवर्नर है गुलाब चंद कटारिया, लोकसभा सीटें हैं 14, राज्यसभा सीटें हैं 7 और असेंबली सीट है 126। वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है माजुली आइलैंड, जो कि असम में ब्रह्मपुत्र रिवर पे लोकेटेड है। और असम में देखिए जो भूपेन हजारिका ब्रिज है ये असम में लोहित रिवर पे है। तो ध्यान रखेंगे ये इंडिया का लॉन्गेस्ट ब्रिज है भूपेन हजारिका ब्रिज, जो कि असम में लोहित रिवर पे सिचुएटेड है। नेक्स्ट यहाँ के नेशनल पार्क की बात करते हैं तो कौन कौन से हैं देखिए, Kaziranga, Nameri, Manas national park, Dibru Saikhowa, Orang national park, Raimona forest sanctuary, Dehing Patkai wildlife sanctuary. जो फेमस काजीरंगा नेशनल पार्क है ये वन हॉर्न राइनोसोर्स के लिए काफ़ी फेमस है और असम का जो फेमस फेस्टिवल है वो है बीहू। बात करें कुछ और current affairs की जो कि असम से ही रिलेटेड है। देखिए तो असम के चीफ मिनिस्टर ने अभी mission lifestyle of for for environment जो है इसे लॉन्च किया था। इसके अलावा असम ने अभी एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था, एक साथ में लार्जेस्ट बिहू परफॉर्मेंस देके एक सिंगल वेन्यू पे इन्होंने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज किया। असम के चीफ मिनिस्टर के द्वारा आयुष्मान असम स्कीम को इन्होंने लॉन्च किया था। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन है which of the following company has been awarded the golden peacock environment management award. तो अभी हाल ही में किस कंपनी को गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये अवार्ड किसे मिला है? अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड को ये अवार्ड दिया गया है। अच्छा, इस अवार्ड की बात करते हैं तो ये अवार्ड क्या है, मतलब इसके बारे में बात करें तो ये अवार्ड दिया जाता है for reducing its ecological footprint through programme जैसे कि zero waste in landfill, single use plastic free, water positive operation, promoting renewable energy integration and implementation of best in class environmental management strategy. तो इन सभी प्रोग्राम्स के माध्यम से जो भी अपने इकोलॉजिकल फुटप्रिंट को कम करता है उसके उसके उसको कम करने के लिए ही ये जो पुरस्कार है वो दिया जाता है और इस बार मिला है ये अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड को। बात करते हैं कुछ और रिसेंट अवार्ड्स की। तो देखिए अभी स्कॉच अवार्ड मिला Jammu Kashmir rural livelihood mission को। Best performance in CASA at ICC emerging Asia banking conclave में अवार्ड मिला जम्मू कश्मीर बैंक को। लोकमान्य तिलक अवार्ड मिला प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को। मिस यूनिवर्स पहली ट्रांसजेंडर वुमेन जो मिस यूनिवर्स नीदरलैंड अब बनी उनका नाम है Rikki Kole. Next question, who will lead a five-member Indian contingent at the World Weightlifting Championship in Riyadh, Saudi Arabia from 4 to 17 September? 4 से 17 सितंबर तक रियाद सऊदी अरेबिया में जो विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप होगा उसमें 5 सदस्यीय भारतीय दल का नेतृत्व कौन करेगा? तो इसे लीड कौन करेंगी? मीराबाई चानू जो है इसे लीड करेंगी। रियाद इवेंट जो है 2024 जो पेरिस ओलंपिक होंगे उसके लिए क्वालिफाई इवेंट है देखिए, और ये 4 से 17 सितंबर तक इसका आयोजन किया जाएगा और इसमें जो ये इंडिया कॉन्टीजेंट होगा उसको मीराबाई चानू लीड करने वाली हैं। Next question, who has surpassed Harbhajan Singh to become the second highest wicket taker for India in international cricket?
तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारत के लिए दूसरे सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज हरभजन सिंह को पीछे छोड़कर अब कौन बन गए हैं? तो पहले हरभजन सिंह थे देखिए सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर, लेकिन अब बन गए हैं कौन? रविचंद्रन अश्विन। तो ये कौन से नंबर पे आ गए हैं अब इंडिया में? सेकंड नंबर पे। इनके टोटल विकेट्स हो गए हैं 709। फर्स्ट नंबर पे हैं अनिल कुंबले, जिनके टोटल विकेट्स हैं 953, और हरभजन सिंह अब now slip कर गए हैं तीसरे पोजीशन पर 707 विकेट्स के साथ में। ठीक है, तो फर्स्ट पे अनिल कुंबले, सेकंड पे रविचंद्रन अश्विन आ गए हैं अब, और तीसरे पे हो गए हैं हरभजन सिंह। ये याद रखेंगे। और बात हो रही है किसमें? इंटरनेशनल मैचेस में। Next question, who has won the gold medal in the women's 3000 meter steeplechase at the Asian Athletic Championship in Bangkok, Thailand? Bangkok Thailand में एशियाई एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में महिलाओं की 3000 मीटर जो स्टीपल चेज है उसमें स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो फ्रेंड्स इसमें जो गोल्ड मेडल है ये जीता है किसने? पारुल चौधरी ने। पारुल चौधरी और जो इंडियन शॉट पुटर हैं तजिंदर पाल सिंह तूर, इन दोनों ने ही देखिए जीता है कौन सा मेडल? याद रखेंगे गोल्ड मेडल। और जो एशियन एथलेटिक चैंपियनशिप हुई इसका वेन्यू भी हमें याद रखना है। इस चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है बैंकॉक थाईलैंड में। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे क्वेश्चंस हो गए अब कंप्लीट current affairs के। चलिए स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस को कवर करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है हमारा, as per 2011 census which of the following is the least populated state in India? Last देखिए जनगणना तो 2011 की हुई थी, तो हमें आंकड़े याद रखने हैं उसके अच्छे से। तो उसके अकॉर्डिंग भारत में सबसे कम आबादी वाला राज्य कौन सा है? Answer is Sikkim. तो सिक्किम जो है लीस्ट पॉपुलेटेड स्टेट है इंडिया की अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस। और अगर बात करते हैं कि हाईएस्ट पॉपुलेशन किस स्टेट की थी, तो ये आप ये भी याद रखेंगे Uttar Pradesh. Next question, which of the following is the state has negative population growth is according to census 2011? 2011 जनगणना के अनुसार कौन सा राज्य नकारात्मक जनसंख्या वृद्धि वाला है? तो कौन सा स्टेट है? Answer is Nagaland. Nagaland का जो ग्रोथ रेट रहा था वो था minus zero point five eight percent, जो नेगेटिव ग्रोथ रेट रहा था। इसके अलावा डिकेडल में बात करें तो डिकेडल ग्रोथ रेट जो है वो केरल स्टेट का रहा था 4.9, और जो highest population growth rate record किया गया था वो कौन से स्टेट में किया गया था फ्रेंड्स? मेघालय में। ठीक है फ्रेंड्स, ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, एक और बात यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जो इंडिया का पॉपुलेशन ग्रोथ रेट रहा था वो था 17.64%। ये आपको जो भी नंबर्स हैं ये एग्जैक्ट ऐसे ही ध्यान रखने हैं।
Next question, which of the following is the most literate district in India as per census 2011? 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा भारत का सबसे साक्षर जिला है? सबसे साक्षर जिला कौन सा है? सेरचीप। सेरचीप की बात करें तो ये कौन से स्टेट में है ये भी याद रखेंगे, ये है मिजोरम स्टेट का डिस्ट्रिक्ट और ये सबसे मोस्ट लिटरेट डिस्ट्रिक्ट था इंडिया का। 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग जो नेशनल लिटरेसी रेट रहा था कंट्री का वो कितना था? 74.04%, जिसमें अगर हम मेल्स की बात करेंगे तो मेल्स का लिटरेसी रेट था 82.14% और अगर फीमेल्स की लिटरेसी रेट की बात करें तो वो कितना था? 65.46%। सबसे जो है वो ज़्यादा लिटरेसी रेट अगर स्टेट्स की बात करें तो वो कौन से स्टेट का है? केरल स्टेट का है। और लास्ट में कौन है इसमें सबसे लास्ट या सबसे बेकार जो लिटरेसी रेट है वो कौन से स्टेट का है? बिहार का। ठीक है, तो ये हमें याद रखनी है, दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। Next question, which of the following state has maximum SC population in India? Bharat में किस राज्य में अनुसूचित जाति की जनसंख्या सबसे अधिक है? तो अनुसूचित जातियों की संख्या जो है वो उत्तर प्रदेश में सबसे मैक्सिमम है। उत्तर प्रदेश में इंडिया का 16.6% जो है एससी पॉपुलेशन रहता है। ठीक है, और फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में भी जो सीतापुर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे सबसे ज़्यादा एससी पॉपुलेशन है। ओके, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, when was the first census in India? Bharat में पहली जनगणना कब हुई थी? तो पहली जनगणना जो हुई थी वो 1872 में हुई थी, लेकिन तब रेगुलर, उसके बाद से रेगुलर नहीं होती थी, लेकिन रेगुलर कब स्टार्ट हो गई थी? 1881 से जो सेंसस है वो रेगुलर सेंसस शुरू हो गया था। ये हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। अच्छा, जो 2011 की फ्रेंच जनगणना हुई थी, ये वैसे अगर बात करें तो इंडिया का ये फिफ्टींथ सेंसस था, यानी भारत की पंद्रहवीं जनगणना थी, लेकिन इंडिपेंडेंट इंडिया की जो है वो ये सेवेंथ जनगणना थी। कई बार इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में बन जाती हैं। 2011 की जनगणना के जो सेंसस कमिश्नर थे वो कौन थे, ये भी याद रखेंगे, सी चंद्रमौली। तो इन्हें अपॉइंट किया गया था। 2011 की जनगणना का स्लोगन क्या था? अवर सेंसेस अवर फ्यूचर। तो ये इसका जो है वो स्लोगन था। तो ये हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए, जो जहाँ से देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट से कई बार कहीं से भी क्वेश्चन बन जाता है, तो इन सभी को आप लोग ज़रूर याद रखिए। चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं रिविज़न क्वेश्चंस की। पहला क्वेश्चन देखिए, who became the first unseeded Wimbledon women's single championship? तो अभी विम्बलडन जो चैंपियनशिप हुई थी उसमें महिला एकल का खिताब किसने जीता? मार्केता वोंद्रोसोवा ने।
Who is the author of the book जिसका टाइटल है Prism the Astral Above of Rainbow. तो ये बुक किसने लिखी है? इस बुक के ऑथर हैं Vinod Mankara. Prime Minister Narendra Modi ji has recently awarded the highest civilian award जिसका नाम है Grand Cross of the Legion of Honour. ये किस कंट्री का सम्मान है? तो ये किस कंट्री का पुरस्कार है? ये है फ्रांस का highest civilian award. Next question है, fintech company Razorpay has recently launched its first international payment gateway in which country? तो इन्होंने अपना पहला जो अंतर्राष्ट्रीय भुगतान गेटवे लॉन्च किया है इसे मलेशिया में लॉन्च किया है। Which state or UT has launched Mobile Dost application in sync with the vision of आपका मोबाइल हमारा दफ्तर? आपका जो मोबाइल दोस्त एप्लीकेशन है इसे लॉन्च किसने किया है? जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट है, which edition of India Mobile Congress will be held October 27 to 29 at Pragati Maidan New Delhi? तो इसका जो है वो कौन सा संस्करण होगा? सेवेंथ एडिशन होगा और इसकी जो थीम रहेगी वो है ग्लोबल डिजिटल इनोवेशन। तो ये इसकी रहेगी फ्रेंड सेवेंथ एडिशन की theme. Union Minister Amit Shah has addressed the inaugural session of G twenty conference on crime and security to be held in which city? तो ये हुआ कहाँ पे? गुरुग्राम में। Which of the following country has launched the first world methane liquid oxygen space rocket into orbit? दुनिया का पहला मीथेन तरल ऑक्सीजन अंतरिक्ष रॉकेट को कक्षा में लॉन्च किया है किसने? आंसर इज चाइना ने। सो कंप्लीट हो गए फ्रेंड्स हमारे क्वेश्चंस। कल आप लोगों से हमने दो क्वेश्चन पूछे थे। एशियन कबड्डी चैंपियनशिप ये किसने जीती फ्रेंड्स? तो ये इंडिया ने जीती है। सेकंड क्वेश्चन था इंटरनेशनल एस्ट्रॉइड डे कब मनाया जाता है? तो इसे मनाया जाता है थर्टी जून को। Thank you so much friends, आप सभी के बिल्कुल सही आंसर थे। आज के हमारे कमेंट है Raban Kumar and Pallavi Kumari. So both of you thank you so much. अब बात करते हैं आज के टेस्ट के क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है किस स्टेट में ऑपरेशन कन्विक्शन जो है वो शुरू किया गया। दूसरा क्वेश्चन, इंडिया ने जो है मिसाइल कॉर्बेट जो आईएनएस कृपाण है ये किस कंट्री को जो है गिफ्ट में देने की अनाउंसमेंट की है। तो ये दो क्वेश्चन आप लोग हमें कमेंट करके इनके आंसर ज़रूर बताएं फ्रेंड्स। इसी के साथ आज का इंपॉर्टेंट सेशन कंप्लीट होता है। Thank you so much for watching this video.